Hello students, now I will explain you the science of class 6, lesson 7. Lesson name is about plants, page number 81. If we look around, यदि हम अपने आसपास देखें, we can see different types of living organism. तो हमारे आसपास में बहुत सारे तरीके के जीव जंतु दिखाई देंगे। All the living organism are different from one another. और ये सभी जीव एक दूसरे से कुछ न कुछ अलग होते हैं, कुछ न कुछ एक दूसरे से भिन्न होते हैं, अलग तरह के होते हैं। Living organism includes plant also. सजीवों में पौधे भी आते हैं, प्लांट्स भी आते हैं। देयरफॉर, इसलिए they also vary from one another. इसलिए अलग अलग पौधे भी एक दूसरे से अलग अलग होते हैं। सम प्लांट्स आर स्मॉल, कुछ पौधे छोटे होते हैं, एंड सम आर बिग, और कुछ पौधे बहुत बड़े होते हैं। सम आर फ्लावरिंग, कुछ पौधों में फूल लगते हैं, एंड नॉन फ्लावरिंग, और कुछ पौधों में फूल नहीं लगते हैं। Some are found on the earth surface, कुछ पौधे ज़मीन के ऊपर उगते हैं, and some are found in the deep water, और कुछ पौधे पानी के अंदर उगते हैं। ऑल द अदर फीचर्स, कुछ दूसरे लक्षण जैसे size, colour and shape of the leaves, पत्तियों के साइज, पत्तियों का रंग, पत्तियों का शेप, ऐसे फ्लावर्स का कलर, शेप, फ्रूट्स का भी, ये सब एक दूसरे से पौधों का अलग अलग होता है। Fruits also vary from plants to plants. तो इस तरीके से अलग अलग पौधों की पत्तियां अलग होती हैं, उनके फ्लावर अलग होते हैं, उनके फल अलग होते हैं। Wherever we live on this earth, हम इस धरती पर जहाँ कहीं भी रहते हैं, whether in a cold or in a hot region, चाहे हम बहुत ही गर्म जगह पर रहते हों या ठंडी जगह पर रहते हों, we find a variety of plants, हमें बहुत सारे तरीके के पौधे देखने को मिलते हैं। The variety of plants is due to the different climatic conditions and also due to different habitat. ये जो अलग अलग तरीके के पौधे उगते हैं, इसका कारण ये होता है कि हर जगह क्लाइमेटिक कंडीशंस अलग अलग होती है और इसी के हिसाब से पौधों का निवास स्थान भी अलग अलग होता है। कुछ पौधे ठंडी जगहों पर उगते हैं तो कुछ पौधे ठंडी जगहों पर ज़िंदा नहीं रह सकते, वे केवल गर्म जगह पर उगते हैं। तो इस तरीके से निवास स्थान भी पौधों का अलग अलग होता है। इन द प्रीवियस क्लासेस, पिछली कक्षाओं में, we have learned that plants are useful for us in many ways. हमने पिछली कक्षाओं तक ये पढ़ लिया है कि पौधे हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं और ये बहुत ही तरीके से हमारी सहायता करते हैं। They provide shelter to different types of birds.
बहुत सारी पक्षियाँ और दूसरे जो एनिमल्स होते हैं वो पौधे के ऊपर या पेड़ को, पेड़ों के ऊपर ही रहते हैं। पेड़ उनका निवास स्थान होता है, जैसे गिलहरी हो गई, चिड़िया हो गई, बंदर हो गया, ये सब पेड़ों के ही ऊपर रहते हैं। We all depend on the plants for our food. हम सभी जीव, चाहे शाकाहारी हों या मांसाहारी हों, अपने भोजन के लिए पौधों पर ही डायरेक्टली या इनडायरेक्टली निर्भर करते हैं। They provide us a variety of food items. पौधों से हमें विभिन्न तरह के, बहुत अलग-अलग तरह के खाने के सामान मिलते हैं, फूड आइटम्स मिलते हैं। In this chapter we will get to know about the kingdom of plants, their types, parts and functions. इस चैप्टर में हम बहुत अलग-अलग तरह के पौधों के बारे में पढ़ेंगे। पौधे कितने तरह के होते हैं, उनके पौधे के अलग-अलग पार्ट्स कौन-कौन से हैं, पौधे के कितने पार्ट्स हैं और हर पार्ट का क्या फंक्शन होता है पौधे का, हम ये सभी इस लेसन में पढ़ेंगे। अभी है students classification of plants. Plants can be classified in various categories. हम पौधों को बहुत ही तरीके से क्लासीफाई कर सकते हैं। They can be classified on the basis of height. हम पौधों को हाइट के हिसाब से क्लासीफाई कर सकते हैं। टाइप्स ऑफ स्टेम, स्टेम के टाइप के बेस पर क्लासीफाई कर सकते हैं। एज के आधार पर क्लासीफाई कर सकते हैं। टाइप्स ऑफ लीफ, पत्तियों के आधार पर क्लासीफाई कर सकते हैं। एंड फ्लावर्स दे बियर, और फूलों के आधार पर हम अलग-अलग पौधों को क्लासीफाई कर सकते हैं। टाइप्स ऑफ ब्रांचिंग पैटर्न, पौधों में ब्रांचिंग पैटर्न क्या होता है, शाखाएँ कैसे निकलती हैं, इस आधार पर भी हम उनको क्लासीफाई कर सकते हैं। Must to know, flowering plants are such plants that bear flowers. ऐसे सभी पौधे जिनमें फ्लावर आते हैं, जिनमें फूल लगते हैं, उन पौधों को हम फ्लावरिंग प्लांट्स कहते हैं। अगली हेडिंग है students classification of plants on the basis of flowers. अब फूल के आने के आधार पर हम पौधों का क्लासिफिकेशन करेंगे। Some plants are called flowering plants and some are called non flowering plants. कुछ पौधों को हम पुष्पी पौधे कहते हैं और कुछ पुष्प, कुछ पौधों को हम अपुष्पी पौधे कहते हैं। ऐसे पौधे जिनमें फ्लावर आते हैं उन्हें हम फ्लावरिंग प्लांट्स या पुष्पी पादप कहते हैं, और जिनमें, अ, फ्लावर नहीं आते हैं उन्हें अपुष्पी पादप या नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स कहते हैं। Rose, sunflower, mango, mustard etcetera are the example of some flowering plants. तो ये सब फ्लावरिंग प्लांट्स के एग्जाम्पल हैं। Fungi, mosses, pine, algae are the some non flowering plants. और नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स के एग्जाम्पल क्या हैं? फंजाई, मॉसेज, पाइन्स, एल्गी, ये सभी जीव, ये सभी पादप। स्टूडेंट्स, अगला पेज हम लोग कल पढ़ेंगे। Thank you.